एक राजा था, उसे अपनी शक्ति का बहुत अधिक घमंड था। उसे विश्वास था कि दुनिया में उससे अधिक शक्तिशाली कोई नहीं है। वो किसी को अपने सामने कुछ समझता ही नहीं था। उसे एक दिन ये जानने की उत्सुकता हुई कि मुझ जैसे राजा से आखिर कौन बराबरी कर सकता है। उसने उत्सुकता से अपने साथियों से कहा कि क्या लोग उसके मन की बात जान सकते हैं? और ये सोचकर उसने तमाम दरबारियों और कर्मचारियों को इकट्ठा किया और उनसे पूछने को कहा कि क्या कोई बता सकता है कि उसके मन में क्या है। बहुतों ने माथा लड़ाया, पर कोई भी उसे संतुष्ट न कर सका। तब राजा ने दीवान को आदेश दिया कि वो एक महीने में कोई ऐसा होशियार बंदा ढूंढ कर लाए जो उसके विचार का अनुमान लगा सके। दीवान ने हर जगह तलाश किया, पर सब बेकार गया। दीवान बुद्धिमान था और दीवान जानता था कि राजा को व्यर्थ अभिमान हो गया है। उसके अहंकार को दूर करने के लिए वो कई तरह के उपाय करने लगा। महीना खत्म होने को आ गया, पर कोई नतीजा नहीं निकला। उसकी बेटी ने अपने पिता को चिंता में देखकर उससे पूछा। पिता ने अपनी बेटी को बताया। बेटी बहुत होशियार थी। उसने कहा कि आप एक उपाय करिए, और उसने उन्हें समझा दिया। महीना पूरे होने के बाद दीवान एक गाउदी गरड़ियों को पिता के सामने खड़ा कर दिया। ये गरड़िया उनके यहाँ नौकर था। उसने अपने पिता से कहा कि वे इसे राजा के पास ले जाएं। दीवान आश्चर्यचकित हो गया, पर बेटी ने जोर देकर कहा कि ये भोंदू गडरिया उनकी सारी परेशानियां दूर कर देगा। और कोई चारा न देखकर दीवान गडरिये को दरबार में ले गया। राजा दरबार में दीवान का इंतजार कर रहा था। दीवान ने गडरिये को राजा के सामने पेश किया और कहा कि महाराज, यही व्यक्ति है जो आपके मन की बात बता सकता है, लेकिन ये बोलेगा नहीं, ये मौन रहेगा, केवल इशारों से आपके मन की बात बताएगा। राजा ने गडरिये को देखा और उसकी ओर अपनी एक उंगली ऊपर उठाई। उसके जवाब में गडरिये ने दो उंगलियां ऊपर उठाई। इस पर राजा ने तीन उंगलियां ऊपर उठाई। ये देखकर गडरिये ने इनकार में सिर हिलाया और वहां से भागने की चेष्टा की। राजा जोर से हंसा। उसने दीवान को बहुत सारा इनाम दिया और कहा कि इतना चतुर आदमी तुमने लाया।
वाकई तुम प्रतिभा को खोजने में सफल रहे। दीवान तो चुपचाप देखता रह गया। ये गोरख धंधा उसके पल्ले नहीं पड़ा। फिर उसने राजा से निवेदन किया कि महाराज, आखिर आपके मन में क्या था जिसे इस गडरिये ने बता दिया? राजा ने कहा, मैं एक उंगली उठाकर उससे पूछा कि क्या मैं सबसे शक्तिशाली हूं? तो उस गडरिये ने दो उंगलियां उठाकर मुझे याद दिलाया कि तुमसे भी शक्तिशाली भगवान हैं और तुम दो ही शक्तिशाली हो। तब मैंने पूछा कि क्या कोई तीसरा भी है? इस पर उसने सिर हिलाकर मना कर दिया। इस आदमी ने सचमुच मेरे मन की बात जान ली। मैं सोचता था कि मैं ही अकेला शक्तिशाली हूँ। इसने मुझे भगवान की याद दिला दी कि मुझसे भी शक्तिशाली भगवान है और फिर मेरे और भगवान के अलावा यहाँ तीसरा कोई भी शक्तिशाली नहीं है। दरबार बर्खास्त हुआ। सब अपने अपने रास्ते जाने लगे। रात को दीवान ने उस मूढ़ गडरिये से पूछा कि उसने राजा के इशारों का क्या मतलब निकाला, उसने राजा के सवालों का क्या समझा। गडरिये ने कहा, मालिक, मेरे पास सिर्फ 3 भेड़ें हैं। जब आप मुझे महाराज के पास ले गए तो उन्होंने मुझे एक उंगली दिखाई, यानी वे मेरी एक भेड़ लेना चाहते हैं। वे इतने बड़े राजा थे, सो मैंने उन्हें 2 भेड़ें देने के लिए 2 उंगलियां उठा दी। इस पर उन्होंने 3 उंगलियां दिखाई, यानी वे मेरी तीनों भेड़ें लेना चाहते थे। मुझे लगा कि अगर तीनों भेड़ें राजा ले लेंगे तो मेरा गुजारा कैसे होगा। मैंने इनकार में सिर हिलाया और वहाँ से भाग जाना चाहा। दोस्तों, इस कहानी का मतलब यही है कि बुद्धिमान अपने हिसाब से प्रश्न कर रहा था और एक नादान नासमझ व्यक्ति अपने हिसाब से उत्तर दे रहा था और दोनों को समाधान मिल गया। राजा के अहंकार का नाश हुआ कि वो ही शक्तिशाली नहीं है, उससे बड़ा कोई शक्तिशाली है। और गड़िया बहुत ही साधारण सी बात समझकर उसका उत्तर दे रहा था। आखिर दीवान की समस्या का समाधान हुआ, राजा के घमंड का नाश हुआ और उस गड़िए की भी भलाई हो गई।